सर्सों की कीमतों में लगातार तेजी देखने को मिल रही है जनवरी 2021 से अब तक सर्सों की कीमते 65 फीसद तक उचल चुकी है दरसर त्योहारों के चलते मांग बढ़ने और सप्लाई में कमी से सर्सों की कीमतों को सपोर्ट मिल रहा है जिससे सर्सों में लगातार तेजी का रुजान बरकरार है सर्कार ने रभी MSP में 8.6 फीसदी की बड़ातरी की है सरकार ने आगामी रभी मौसम के लिए सरसो की MSP 400 रुपे बढ़ा कर 5,050 रुपे प्रती कुंटल कर दी है वहीं तंग सप्लाई और त्योहरी मांग से सरसो के भाव लगातार बढ़ रहे हैं और नई फसल आने में अभी 4 महिने का वक्त बाकी है बाजार सूतरों के मुताबिक सरसो का स्टॉक घटकर महज 30,000,000 तन ही रह गया है जैसे जैसे कीमत बढ़ रही हैं बाजारों में आवक्ती बढ़कर 2,000,000 बैक से अधिक हो गई है बाजार सूतरों का कहना है कि सरकार को आगामी सरसों फसल के लिए बीच का इंतजाम पहले से ही रख लेना चाहिए जिससे एहन वक्त में बीच की कमी ना हो मंडियों में सरसों की मौझूदा स्थिती को देखते वे सरकार को इस पर ध्यान देना चाहिए वही सूतरों के अनुसार सरसों के जो दाम किसानों को मिले हैं उसे देखते वे सरसों की अगली पैदवार लगबग दो गुने से भी अधिक होने का अनुमान लगाया जा रहा है वही बाजार के जानकारों के मुताबिक सलोनी, आगरा और कोटा में सरसो की कीमत 9300 रुपे से बढ़कर 9400 रुपे कुइंटल तक हो गई है जहां मंडियों में सरसो की कीमते 9000 के पार जा चुकी है वो ये वाइदा में भी जानकार सरसो की कीमते 9000 के पार जाने की उमीद लगा रखे है